सो हाइ अबरीबन दिस इस करम वीर मान इजना से न आज डहीत तोपिक लेक हैं जो मैं इंपोर्टेंट और जो जरूरी टॉपिक हुंदा पने आपने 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 आइल्स ते विचे राइटिंग टास्क टू जिदे राइटिंग दे विचे सब्सक्राइट बेटे जूं सब्सक्राइब केडियां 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 सब्सक्राइब केडियां केडियां सब्सक्राइब केडियां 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 नाल उनु लिखना गा प्रॉपर ली और अपनों सारे नों बता के टास्क टू यहां फाइव तू सिक्स ने उनु फाइव तू सिक्स तैप्स केडिया ने आज दी वीडियो देविच मैं तुन्हों एक्स्प्लेंड करूंगा सारा तुसी स्टार्ट करना देखना गा प्रॉ यह जड़े बच्चे ने रहे एक्जाम देना जड़े बच्चे चिन्दा ने फ्रेश जोएं किता सारे ने लई एं मोस्त इंपॉर्टेंट वीडियो है तो वीडियो दू तने आभिनाल देखे हो ते जिन्ने भी वीवर्स ने जिन्नने हरे तक चैनल मेरा सब्सक्राइब किता वो चैनल में जुरूर सब्सक्राइब करना विकाज बहुत वदिया वदिया कंटेंट हों दी वे या थोटे सारे मिली सो वीडियो वाल देखो सो देखो राजयर राइटिंग टास्क-टू देविस होंदा किया एम टास्क पूर चेड़े किट ही किटे किटे टाइप्स ओअifferent आप देख्रिया अग्री और सख और सगंड धूरुं में दोंह पराकर ऊंगे जैसी आग्रियों तॉस्टी पॉंट लिखांगे जैसी डिशागरी हो रहे हैं उनली डेलवेंट लिखा दिटन आ को हम अमकिन को आजन muscular संब्सेल कि घार है इंafarныटों सकते हुछ और रिजॅशंच सब्सक्राइब भी त्ससेड्डीस कि करने जो GUY पर यह सैgment के रहां संब動画 सोभी यिए, अड्वां टीजिस जादे ने यहां डिसpri incarnate लिखन्ही niż जन्हें अड्वांटिश्ट जादे, यहां डिस्ट बार इतना अड़ आजन्दा अड्वांटिजी सब्बार से एंड अपीनियन ऐसे डिसकस बोथ व्यूज मीन्ज राजे कोई आर्ग्यूमेंट गिवन हुंदा पनू के हाफ पीपल जड़े ओ एकगाल पॉइंट ए बोल रहे ने हाफ पीपल जड़े पॉइंट बी बोल रहे ने तुसी दुन्दों पॉइंट ए व्यू भी डिसकस करना तो व्यूज मीन्द एक इन अपना ओपीनियन देना के एड़ा थूं वदिया लगादा ए आज अंद आपना डिसकस बोथ यूज ऐसे डिन आज अंद रहे तु वट एक्सेंट दू यू अग्री और डिसजग्री और डिसग्री मीन्स कि तुसी किनी कहाद ता कि सेहमतों कि तो आप 70 50 50 50 20 सेम वाय स Legal Юवार से आपने EXPs में टाइपस नीजिया इस ताइफ टाइप उस्त कि नSecats अपने को डी को डा की कुपलिशन विए देखो टास्क डू देवेच बच्चे इंट्रोड़क्शनिफ्चे उस्ते बदेवांक डीजन दा इंट्ड़क्शन जिडिया इसी स्थेयलमेंट सतों कि गिवन हों दिया असी उनू लेख देएंगे दीजने के जुकोपए पाइब नोन olsun जी सब्सक्राइब कोड़नी सब्सक्राइब अपने कょ देट Doch introduction नो लिखन दा तरीका किया के introduction के में लिखनी है then body paragraph one start के में करना connector केड़े use करने नेगे केड़े नहीं use करने body paragraph two कर रहे है केड़े connector use करने है केड़े नहीं करने so most important चीज सी रज़े भी task two दे विच introduction दो body paragraphs एक conclusion एक चार चीज़े हुं दिया आपा देखांगे राज़े के इन्हों how to write an essay essay नो लिखना के में हुन तो नो सारे में पता राचे के introduction है introduction देवे चुम्दा refresh plus thesis ए दो points नो बला के introduction बंग दिया जीजे समनूं half band score मिल दे नहीं introduction रीफ्रेज केड़ी statement नो करना thesis statement केड़ी तो करना अद्धे बच्चे नो था यहीं नहीं पता के introduction रीफ्रेज केड़ी लाइन करिये सार thesis statement सानूं नी सामझों निके के में लिखिये होनो एदे वेच्च मोटा मोटा एक point समझ लो के जे introduction लिखनी है ता जेड़ी background statement कोई भी सानूं view यूं given होगा ओनूं तो आसी करांगे रीफ्रेज ते जेड़ी आगी thesis statement तीसी statement केड़ी आओगी थीसी जाली आजे चाहे सारे बोलोगी तुसी अग्री डिसगरी हूं बियादे अडवांटेज जा देने या डिसद्वांटेज जा देने problem solution ऐसे या प्रॉब्लम केड़ी या solution की आजे ये सारिया नों मलाके thesis statement बन दिया जेड़ी भी सानूं topic आओगा असी ओ स्टेटमेंट दे अकॉड़ी गे नूं change कर लांगी और देखो ये देवेच मैं तुलों इही समझाया हुए है के रिफ्रेज करना का सी background statement नों जेड़ा भी सानूं view जेड़ा भी सानूं phenomenon given होगा उनूं असी रिफ्रेज करांगे इत्याम दिनान सौन दो जेड़ी background statement होगी उनूं असी रिफ्रेज करना का thesis statement always होगी question statement वी जेड़े वेच agree disagree आला point आ गया कोई advantage disadvantage आ गया discuss both views आ गया इस तरह दिया जेड़िया question statement सुन दिया ने ओं दिया अपनी thesis statement तब ए दो चीजा ने पहला उनूं रिफ्रेज करना हुन रिफ्रेज तो मतलब की समय दे राजे जी रिफ्रेज ना मीनिंग हुंदा राजे के असी हो दिन आला सनन्यां जलाने सो अंदा रिफ्रेज थीसीज की हुंदा गा जिडी अपन बोथ व्यूज आ लिए दसनिया के मैं agree करना या disagree करना हुन एता होगी introduction होन अजरा जे body paragraph 1 & 2 थी देखो body paragraph 1 हुंदा body paragraph 2 हुंदा बोडी paragraph 1 दे विच्छ आप में पॉइंट डिसकस करना लगा लो तुसी भी मैं agree हुंदा अपने को लेके agree disagree point हुंदा body paragraph 2 दे विच्छ मैं तुन की रस यसी भी आपा disagree point mention करना हुन मालो मैं agree हुं ता मैं agree आदा point एथे पहला explain करूंगा फिर मैं main point 2 आजडा वो disagree आदा पहला एक point समझ लो मालो मैं किसे भी statement दे अगरी करता मैं body paragraph 1 लिखना चाह रहे हुं ओदे विच्छ जिटा main point हुगा ओ मैं agree दा लिखूंगा ओ main point नूँ लेख के ओदे ना ओ point नूँ explain करूंगा main point नूँ explain करूंगा main point start करन दा वे कियागा to commence with first and foremost to start with to begin with why I agree with this statement यह आपने को ले आज़ुगा main point main point करन दो बाद नूँ explain करना explain करके ओदे कोई related example देनी है के ए चीज़े हो रही है था आ सरवे हो या सी कोई आ स्टड़ी होई सी जीदे विच सम्वेदे बारे पता लगया then as you the result mention करना example mention करनी कुछ जुरूरी नहीं है रहे जिद उसी एथे main point एक लेख रहे हो ताथ उसी एथे 2 points भी लेख सा रहे हो पर दोना नू explain पूरे वदिया टंग देना लग करना then on the result mention कर देना के जेडिया ए दो चीज़ां हो रही है इन दा result a निकल के हो दा नतिज़ा निकल देना दा so a body paragraph one दा त्रीक करा जे दुबारा समय लो पहला पर लिखना main point के मैं क्यों agree करना मंदो उसी एक point लेख लेया फिर मैं उनुकी करना गा explain करना जे थोटे कुल example नहीं है गी मांदो जे एक्जांपल पाके उदा result mention करना by chance थोटे कुल एक्जांपल नहीं है ग एक्जांपल नहीं है कि तासी एक point दी जगा दूसरा point भी add का सकते हैं अपने body paragraph देविचे फिर मैं उनुकी अगे जाके की करना गा explain करना गा ता इस तरह आपना body paragraph one दिदाओ completely ready हो जूगा सारे आपके नेक्टर सुन सेंपल आंसर देविचे दखाऊंगा कि के मैं लिखने हैं हुन नेस्ट देखो body paragraph two और body paragraph देविचे two देविच किया कि मैं ताजी disagree करना statement देविचे क्यों करना मेरा main point अब मेरा main point आ तू कि मैं क्यों disagree कर रहे हैं फिर मैं ओ point नो explain करूंगा फिर उससे related example देके उधार result mention करूंगा सेम इस साइड हा जे एक्जांपल नहीं है की main point एक लेके दो पॉइंट हा जड़े तुसी उन्हों नों लेके उन्हों explain कर देना ते थोड़े 2.5 बैंड में जड़े पर बॉड़ी पराग्राफ किते निगे जेकर असी वदिया without spelling mistake वदिया सननियम्स वदिया connectors नों यूज करके लेख रहे हैं सो इता सीगा रजे body paragraph बारे next आ जूगा रजे conclusion ने विच क्योंगा रजे अब दो connectors ने जिनाना असी conclusion start करते हैं to conclude inclusion in conclusion उन्हों उसके रीफ्रेज करने है रजे साड़ा main point 1 main point 1 केड़ा हो जोगा जेड़ा असी BP1 दे विच लेख रहे हैं ते main point 2 main point केड़ा हो जोगा जेड़ा जेड़ा जी BP2 दे विच लेख रहे हैं इना दोना points नो उसी की कर देना गा रीफ्रेज कर देना तांके सांदों clear हो जे के साड़ा एं conclusion दे वेच मैं दस्या भी ए नतीजा निकल रहे हैं पहला main point जिड़ा मैं दस्या मनलो problem भी ए problem ए दे ए reason ने एस reason करके problem हो रही है then main point 2 दे वेच आपा की दसना सी भी एदे solutions ने फिर मैं की दस्ता भी while this can be solved by taking these measures जिड़ा सी main point लिखना उनना दोनरों करके रीफ्रेज लेखता point five band score साड़े conclusion दे वेच्चर पक्के होगे सोड़े point five half band score सोड़ा कोई नी को सादा दो तो ताप ए सिकर आजे structure total structure अपना टास्क तू दा कि किमे किमे टास्क हो तू पहला पा देखिया ने types की ने एसे दियां फिर इसी देखिया किन्ने किन्ने band categories ने कि में कि में डिवाइड होंदाया इन्टोडक्शन के में लिखनी हैं फिर इसी देखिया body paragraph one दे two के में लिखना फिर इसी देखिया conclusion के में लिखना होने इस दे ना ली थूनएक sample answer लेके तूनु मैं एक clear out कर बहुत नहीं कि में आपां इंट्रोड़क्षिन रीफ्रेज थे थीसिस करनी है गयो दे वेचे वे बॉडी पराग्राफ बान दे वीच असी स्टार्ड करना में पॉइंट लिखने नहीं कि में बॉडी पराग्राफ टू करना गया थे कि में कंक्लिउजन वोसी वदीया तरीक क्फाने बॉडे के संब बिजिनेससेश फाइंड डैट इ। देयर न्यू एतं बॉड्वरक्षिस लैग बेसिक इंटरल स्किल अच आपके गईरों फॉर्दर्डा नों पतालागा है ऑशिदल हीमस्वर्द स्कै अक्राथ हए necessity क वेसिक आपके दरा स्किल्स दिए जोग를ग कारंदियां स्किल्स बहुत ज्यादा काट नहीं उन्हाने ए सनु स्टेटमेंट दिती नेक्स्ट उन्हाने सनु पुछ है कि के वर्ट आर दा कॉज इस सजेस्ट पॉस्टिबल स्ल्यूशन विए दे पिछे कारण की किने सानु एदे सल्यूशन दसो भी इनु किमें सॉल्व क किता जा साथ ता और संदू इंद्धा पता लाग गया रहे के जड़ा स्ट्रेटमेंट आशाड़िये का दी अपने को लेक्ट टाइप असन देखे पता लाग आ कि एक प्रॉब्लम स्ल्यूशन ऐसे हा जिए केडियां केडियां प्रॉब्लम जने जिविजिए आप प्रॉ इंट्रोडक्शन वेच मदूल की किया है रीफ्रेज प्लस थीसिस दोई चीजां करनी है ले हुन रीफ्रेज आपक एड़ी स्टेटमेंट करनी है राजे अपनी क्वेश्चन अपनी बैक्ग्राउंड स्टेटमेंट जेड़ी अपनों गिवन होंगी है बस हुन दस्यसी कोई होगी फेक्ट जिड़ा सनु गिवन है एक एड़ी स्टेटमेंट होगी अपनी बैक्ग्राउंड स्टेटमेंट जिड़ा अब वट आर दस स्लीकाजिज एंड़ सुजस्ट पॉस्टिबल स्लूशन एक ही होगया राजे अपनी हे थीसिस स्टेटमेंट होगी आप बाली एक्षी सटेटमेंट एक्षांपल किया संपल आंसर देख देख देया पाट एंट्रोड़क्षण केमें लिखे किमें ऑनु हुण रिफ्रेस करिए किमें दिखिया इंट्रोड़क्शन जेडि में थोड़ी लिखी आगी वो इंट्रोड़क्शन किया उन्देने कैसी के सम बिजिनसेज फाइंड देड वि उन्दनों पता लागदागा वियों यकीन कर देने हो चीदे भी जेडियों नमें इंप्लोयर ने नमें कम्यान वो रख देने अपनी जोब दे उपर उन्दने वेचा स्केल्ज दी काट हुन दिया होंदा सी कि लेख लिया है इट इस बलीबड बया फ्यूइम्पलोयर्स होन फ्यूइम्पलोयर्स वर्ड की दी जगह आपा यूज कर लिया है Samp expresses services दे जगा, सभीदा सनननी हम पता सी, Samp business दे जगा, सिगलेख्लेख्लेख्लेख tapesba, की बिलीब करदेने, helmets toPass have that their new employees, आपकी रेख लेख ले, new employees, new employees, 係 नहीं हे लेख लेख, उनने क्या Montgomery. Lack means कि उनना ते वैच्छी skills नहीं होदिया, इंतर्परसुनल्सकेल्स उपन्डामेंटल सॉशल अबिलेटीज़ मैंुआए neden वियंके टाटके स्केल के पी-पिया लिप्रेजस्कें है उन्हेंने क्या new employees असी की लेख लेया new workers उन्हेंने क्या lack आपकी लेख लेया do not possess उन्हेंने क्या interpersonal skills आपकी लेख लेया fundamental social ability सानु संगनिय मांदेशी साथ ने सानु वधिया ठांग देनाल दखाता के एस तरीक के नाल सी यह चीज़नू लेख साक देंगे उन्हें इस तो बाद इता अपनी की होगी रीफ्रेज जीड़ा आपने questions लिगा और रीफ्रेज कम्प्लीट हो गया रीफ्रेज तो बाद उन्हें की किया what are the causes वी एदे reason की की ने उन्हें देखो ओ आपकी में लिखी there are many factors उन्हेंने क्या सी causes अपकी लेखता there are many factors behind this situation बसे की लेखता कि there are various factors बहुत सारे factors ने फिर उन्हेंने क्या suggest possible solution वाइल उन्हें पकी लिखिया there are many factors behind this situation बहुत ज्यादा reasons ने ये पिछे वाइल जबके some steps can be taken असी कई steps ले सकते हैं by individual कौन ले सकता individuals ते society कले कले परसर भी ले सकते हैं सोसाइटी राल में लोके भी ले सकते हैं to mitigate it possible solution means की problem नूँ solve करने लिए अपागे लेहता solutions to mitigate it अपागे लेहता solutions to mitigate it अपागे इन्हों की कर लिया असी रीफ्रेस करता रीफ्रेस करके असी थे thesis line लास्ती के बहुत सारे factors ने जी एदे पिछे इन्दे solutions भी बहुत सारे ने जेड़े के individuals ले साथ ने सुसाइटी ले सकतिया ते जिदन अले problem solve हो सकतिया सो इता देखो रहे बहुत वदिया टांग देना अपनी introduction बन गी और नेक्स आपा देखना means there are many reasons for the lack of interpersonal skills in budding employees budding employees means we did a new employees ने भी बहुत सारे reasons ने abundant reasons for the lack of interpersonal skills भी a skills होना देख है नहीं एदे पिछे बहुत सारे reasons ने अपा उद्वार्स connector use की तरह यहां the biggest culprit responsible for this phenomenon is और किछे ता सी लिखना सी the first reason is असी एक वदिया टांग देना अवसा नो connector रहनागा सी connector use की था the biggest culprit responsible for this phenomenon is the dependency on technology of today's youth यह ना सब्तों वड़ा reason किया विजेडा अजकाल दा यू था और technology दे उपर ज्यादा डिपेंड करता गा समझ गे सब्तों मेंड पॉइंट सी गाज़ा जिडा जिडा मत उनक्या सी कि आप मेंड पॉइंट लिखना गा आपना मेंड पॉइंट हो गया ता बेगे स्कल्पिर रिस्पॉंसिबल फॉर दिस फिनॉमिन इस दा डिपेंडेंसी ओन टेकनोलोजी ओफ तुडेज यूथ यूथ है वो टेकनोलोजी दे बहुत ज्यादा निर्पर करदा गा और नेक्स की आगा टू फिर मत हुनू की किया सी गा यह पाओ पॉइंट नो की करनांगा एक्स्प्लेंड करनांगा तू यूज करने लिए कनेक्टर आपा की यूज करले या तू इलैबोरेट एट मूर बीनू जाला एलैबोरेट करता में इदे बारे जाला दास्दांगा यंस्टर्ज इस रिमें ग्लिउड तू देर डिवा पार असी बाहर जाके तांगे अपने रूम दे विछ बैठके इसी आइसोलेट हो के चलोने या तास यह पॉइंट नो के में देखता वी जड़े यंग्स्टर्स ने आजकल यंगर ज़रेशन है जड़ी ओर रिमेंड गल्यूड रिमेंड गल्यूड था मींज कि हो चेप के र सुसाइटी तो वक रह जा देने वार उनना जाने नहीं है और रूम देवेची बैठे रहें देने लंबे समय तक जिदे करके सुसाइटी देवेच उनना दा मेल जोल नहीं हैगा वने ताँ देरफोर राजी आपा कित्थे यूज कर देन निया या देरफोर आपा देरफोर नहीं है और पालवेची अधा जाधा टेकनोलजी देपेंडने करके वना देब्सेंटी परेफेक्ट की पहेंदा के वना दी परस्नल इंट्रक्शन ना था होना देर नेबर्स ना लगुं दियांगी काट जान दियांगी जारके आपास कंप्लेक्शन तेंस कीता ह सब्सक्राइब न उसके अभी किर सब्सक्राइब कर दो कि अगी उन्हें अधिता डिगता में पॉइंट। अनु इत्थे एसी की पॉइंट कर रहे हैंकर सेकेंड पॉइंट दे रहे हैंगे moreover, schools are ignorant towards overall personality development of their learners as they emphasis mainly on their academic performance के moreover, whole key reason आगा एक reason तथ यह इत्थे mention करता दूसरा reason मैं तथ समझा रहे हैं वो की आगा के जिढ़े schools ने वह बहुत जादा इग्णोर कर देने भी परसनेलिटी डेवलोपमेंट दी उन्हादे लर्णर दी उन्हादे उपर ते आंडी दे के उन्हादी परसनेलिटी लू डेवलप करना ओंगी कर दे आज़ दे बस ओंगला इंफैसिस मेली ऑन देर अकेडमिक पर्फॉर्मेंस बी ओ वह उन्हाद देकलेश अकेडमिक पर्फॉर्मेंस दे या ओपर ते जा टर्ने दे या लोगिधा नंब्र लॏंब अट च Commission ने वह त्यार कर दे दो चम पड हो गया जआ Kore करा स्कूल्स ने ले नहां ुह ए जो न त्याहम ने दे एस ढूंद करते क्या एन दो longest जवत है बाड़ी पराग्राफ वान क्लियर हो गया होगा सारा विक्ये में कनेक्टर यूज किता स्टार्ट करने लिए तू कमेंस विद पहला दसंदे लिए दा बिगेस कर्प्रेटे रिस्पॉंसिबर इस उन्हों एक्स्प्लेइन करने लिए तू इलाबोरेट इट मोर फिर दा रज ब क्लिजन रसी देवेच एक्सप्लेइन काते हैं वह अन्टर निकाली आप वॉडी पर्याग्राफ तू देवेचे स्लूशन दीकिते स्लूशन कीयों रिटा है सून बॉडी पराग्राफ तून ते आं दिनाल देखों बॉडी पराग्राफ तू की यहाधागा आवयवर सम मेयर्ज उन्दाने कैसी सल्यूशन आपके लेख लेया है सम मेयर्ज के हावेवर सम मेयर्ज के एफेक्टिव तो रिवर्स दिस नेगेटिव फिनॉमिनन वी एस फिनॉमिनन नू कटा अंडे लई कई मेयर्ज द लेते जा सकते यागे उन्दुबादा आपके नेकर यूज कर फर्स एन्दा फॉर्मोस्त वन इज के सब तो पहला ते जरूरी केड़ागा इज चिल्डरन शुड बी इंकरेज़ द मोर बाई देर पेरेंस तो गो आउट और क्यूमिनिकेट विद पीपल रैदर दन जस्त स्टेंग इन दी हूम दी पेरेंस नू इंकरेज करना चाहिदा कि उन्ना दे बच्चें बाहर जाने लोक नाल मिलर नन गल्ला बाता है करने जाके ओपने करे बएठे रहने करना यह पॉञट आघया अगा कि पेरेंस नू इनकरेज करना चाहिदा अगा अपने बच्चे धनो कि उस्ती बाहर जा हो बाहर जाके इन दोuito कि आनल करे बाता कर एक वदिया इन्फ्लियोंस पोगा उन्हाना फ्यूचर भी है जड़ा वदिया बन जुगा पे उन्हाना जीडिया है यह लोग का देना बोल दी नहीं ओहो खत्म हो जुगी और देखो आस ही पॉइंट एक्स्प्लेंड कीता है इसे में पॉइंट टू आ गया है जिड़ा आस अधिविटीज लाइक स्पोर्स एंड प्लेज डैट रिकोर टीम वर्क मस्ट भी मेड़ा मेंडेटरी पार्ट आफ स्कूल एंड यूनिवर्स्टी एड्यूकेशन इन ओडर तू मेक दें फैमिलियर विदा बेनिफिट आफ इट किस सेकेंड मेरे को यह स्जूशन की है जी सेकेंड है वी जिडिया स्पोर्स एक्टिविटीज ने प्लेज ने गे जिनना दे वेचे टीम वर्क चाहिएगा जितने राल के बच्चे नों काम करना चाहिएगा मस्ट भी मेड मेंडेटरी वी उनना एक जरूरी पार्ट बना देना चाहिएगा स्कूल ते यूनिवर्स् की होन के उसी ही दे फाइनली एक पोईट होर मेंचन कर रहे हैं फाइनली कॉर्पोरेशन्स केन अल्सो प्रवाइड सच टास्क टू न्यू कमर्स डैट रिक्वाया देम तू वर्किन क्लाबरेशन दूरिंग देरे ट्रेंडिंग पीरिड वी जेडियां कंपनीज ने गिया कि वह एक टीम दे विचे काम करना आगे ट्रेनिंग पीरियर दे दुराना ताके वह दिया मिर्लन सारक को गल्ला मता कर सकना है थेडेशन दूर कर सकना तहीं देविच आपा बॉडी पराग्राफ टू देविच आपा की कीता अब दास्ता के बहुत सारे मैयर्स आपा लैसा ईटिउड लेंड देशन टू दोरles起ल और एडिफ्रेज की करेंगा थ्यां घुक्रेंगे करने रूपन दनूर्न की करना गा मैयर्स और जो मीरेजें कढ़ आपा मैय्न पॉल दोर मेंशन सेंद विचेillas ऺ़्इफ्रेर ऑब यदि सोशल स्किल्स असी की रहता है अपना बॉडी पाराग्राफ वन दे पॉइंट्स जाने के में पॉइंट वन दा पाइदे विचा आ रीफ्रेस करता है ये किया कॉंट्रिब्यूशन फ्रों पेरंट्स एंड अथॉरिटीज विल परूव वर्थवाइल टू शॉर्ट आउड दिस एशू विच जे पेरंट्स ते अथॉरिटीज ये कॉंट्रिब्यूट कर लगियां ता ओ वधिया साबित होगा एस इस इशू नू सॉल्व करन दे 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 तो है सीगा रजे अपना टास्क टू बारे सारी इंफर्मेशन के केडियां केडियां टाइप्स ने केड़े केड़े बैंड्स को डिवाइड हुंदे ने किमें किमें इसी लिख साकते हैं इंट्रों दे विच किया है बॉडी पराग्राफ दे विच किया है कंक्ल्यूजन सेंपल आंसर के रिफ्रेस के में करांगे चीजिस के में लिखिया फिर इसी बॉडी पराग्राफ वन के में लिखिया टू के में लिखिया देन फाइनली कंक्ल्यूजन के में इसी होगा शो इसे तरह दे कंटेंट और यहोड वीडियो के सअब मिलुट कंटां कि जरूर दसे करो एंड फॉर मोर वीडियो से कून्ठ बिकाज बहुड बहु केसे वीडे कि अ